Hello everyone, LT tailors की एक और नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, मेरा नाम है शाहिद, एक और नया वीडियो लेकर हम आपके सामने पेश हो गए हैं। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे gents langot यानी lagota की cutting करना। तो इसको कई नामों से जाना जाता है, तो प्रॉपर जो इसका नाम है वो langot ही, ज्यादातर लोग इसको इसी नाम से जानते हैं। तो इसका क्या उपयोग होता है और इसको कौन-कौन लोग पहनते हैं, तो इसको लड़के भी पहनते हैं और बुजुर्ग भी पहनते हैं। तो ये कई प्रकार की होती है। तो आज हम आपको जो बता रहे हैं वो लड़के जो ज्यादातर पहनते हैं उसकी cutting करना बता रहे हैं। किसी नेक्स्ट वीडियो में हम आपको जो बुजुर्ग पहनते हैं उसकी भी cutting करना बताएंगे। अब इसका उपयोग समझ लेते हैं। तो दोस्तों, इसका जो उपयोग है वो लड़के ज्यादातर करते हैं, जैसे लड़के रनिंग करते हैं और जैसे कूद वगैरह करते हैं, खेल खेलते हैं, तो उसमें हमारा उपयोग होता है। ये जो है हमारा सपोर्टर का काम करता है। जैसे किसी लड़के के झटका लग जाता है, जैसे हाइड्रोसील में पानी उतर आना और जैसे और भी समस्याएं हो जाती हैं, तो ये हमारा सपोर्टर का काम करता है। और बहुत से लोग इसको ऐसे ही पहनते हैं जिससे सपोर्टर बना रहे, तो ये हाइड्रोसील में हमारी प्रॉब्लम नहीं होने देती है। जैसे किसी को हाइड्रोसील है तो उसके लिए ये बहुत ही कंफर्टेबल रहती है और अच्छी रहती है, तो इससे जो है प्रॉब्लम नहीं होती है। ये तो आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसकी हम cutting किस तरह से करते हैं और इसकी cutting करने के लिए हमें कितने कपड़े की आवश्यकता होती है। तो जैसे कोई पतला और दुबला आदमी है तो उसके लिए ये जो बनाएंगे आप, तो इसके लिए आपको 80 सेंटीमीटर कपड़ा चाहिए होगा। और जैसे किसी का साइज हैवी है तो 1 मीटर कपड़ा चाहिए। तो कहने का मतलब यह है कि 80 सेंटीमीटर से लेके 1 मीटर तक कपड़े की आवश्यकता होती है। इसमें जो हमने कपड़ा लिया है तो ये कपड़ा लिया है 1 मीटर और इसको हमने लिया है कॉटन में। जब भी आप बनाएं तो कॉटन का कपड़ा ही लें, क्योंकि कॉटन का जो कपड़ा होता है वो कंफर्टेबल होता है। यदि आप इसको अलग कपड़ा लेंगे तो हमारी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। तो इसको बनाने के लिए हमें जो मेजरमेंट की आवश्यकता होती है वो कमर के नाप से ही हमारी इसकी cutting हो जाती है। अब चलिए इसकी cutting शुरू करते हैं। है तो कमर है हमारी 37 इंच। अब इसको हम किस तरह से बिछाते हैं और किस तरह से इसकी cutting करते हैं, चलिए इसको हम समझते हैं। तो इस कपड़े को हम इस तरह से खोल कर रखेंगे। अब दोस्तों इसको जब भी आप cutting करें तो इसको डबल पार्ट में cutting करें, क्योंकि ये जो है हमारी जब पहनी जाती है तो इसको हम टाइट बांधते हैं, तो कॉटन कपड़ा होने की वजह से कई कई बार ऐसा होता है ये खराब ना हो, तो इस वजह से हम इसको डबल में कट करते हैं। तो इस तरह से आपको ले लेना है। लेने के बाद फ्रेंड्स हमें क्या करना है, यहाँ से इस तरह से कपड़े को खोल कर रखना है। कपड़े को खोल कर रखने के बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको जो कमर का नाप लिया हुआ है उसको आपको देखना है। तो जैसे हमारी जो कमर है वो है सैंतीस इंच। तो सैंतीस को हम इस तरह से कपड़े को फोल्ड करेंगे, इस तरह से। तिकोने में हम कपड़े को पहले फोल्ड करेंगे और यहाँ से जो आपको पार्ट दिख रहा है इस तरह से फिर से आपको बता देते हैं। जैसे आपका ये कपड़ा है तो कपड़ा इस तरह से आप खोलेंगे, खोलने के बाद इस तरह से रखेंगे। एक कॉर्नर हमने पकड़ लिया है, इस कॉर्नर से हम क्या करेंगे, यहाँ से इस तरह से इसको फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के साथ साथ आपको इस तरह से अच्छी तरीके से इसको बिठा लेना है और ये ध्यान रखना है कि ये जो पार्ट है ये बंद वाला पार्ट है और यहाँ से हम हमने ये कॉर्नर से इसको बिछाया हुआ है। अब हमें कमर का नाप लेना है, तो कमर इसकी हमने नापी हुई थी सैंतीस इंच, तो यहाँ से इस तरह से रखेंगे तो ये हमारी बत्तीस आ रही है। तो इसको हमें थोड़ा सा और बढ़ाना है, तो यहाँ से इस तरह से हम इसको और बढ़ा लेंगे। जो हमें यहाँ पर जो लंबाई रखनी है वो सैंतीस इंच रखनी है, यहीं पर हमारी जो है कमर नापी जाती है। तो इस तरह से ये हमने सैंतीस इंच कर लिया है इसको। तो थोड़ा सा और प्लस कर लेते हैं हाफ इंच। तो बहुत ही सिंपल है इसको बनाना, यदि आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। तो इस तरह से हमने फोल्ड करके क्रॉस में इसको बिछा लिया है, ये बंद साइड है। अब क्या करेंगे, इसको हम कट कर लेते हैं। अभी इसको हमने उल्टा फोल्ड करके बिछाया हुआ है, फिर जब हम बनाएंगे तो हम इसको सीधा कर लेंगे। तो इसको कट कर लेते हैं। तो इस तरह से हमने इसको कट कर लिया है, ये हमारी इस तरह से पलट कर आ जाती है। तो ये ऊपर का पार्ट हमारा कट हो गया है। अब इसको हम एक साइड में रख देते हैं। अब इसके बाद हम जो यहाँ पर जो है पट्टी लगाते हैं, जो हम यहाँ से आसन को बनाते हैं, तो उसके लिए हम पट्टी को निकालेंगे। अब आसन को हमें कितना चौड़ा रखना है और कितना लंबा रखना है तो ये हम आपको बताएंगे। तो इसको हम साइड में रख देते हैं। अब आसन के लिए हम कपड़े को निकालेंगे। तो आसन को हम किस तरह से कट करेंगे और कितना हमें कट करना है, तो इसके लिए हमने इस तरह से ये कपड़ा ले लिया है। कपड़े को हम क्या करेंगे, इस तरह से रखेंगे। अब दोस्तों इसको आप सीधे में भी लगा सकते हैं और आड़े में भी लगा सकते हैं, किसी भी तरीके से लगा सकते हैं। और इसको आप सिंगल कर, पार्ट करके भी लगा सकते हैं और जैसे आपको डबल पार्ट करके लगाना है तब भी आप लगा सकते हैं, जिस तरह से आपको लगाना है। तो इसमें हम सिंगल लगाएंगे क्योंकि इसका जो आसन है वो हमारा एक बार जाता है और दोबारा से राउंड होकर दोबारा से आता है, यानी ये डबल हमारा वैसे ही हो जाता है। तो यहाँ से हम इसका आसन कट करेंगे और आसन की जो चौड़ाई रखेंगे, यानी जो पट्टी की चौड़ाई रखेंगे वो रखेंगे छह से सात इंच। और जैसे किसी को हाइड्रोसील की शिकायत है तो उसके लिए आप आठ इंच भी रख सकते हैं। तो इस तरह से हम इसको फोल्ड करेंगे और जो पट्टी की लंबाई रखेंगे वो हम रखेंगे थोड़ी सी ज़्यादा। तो ये हमारी जो पट्टी की लंबाई है वो है बयालीस इंच, तो ये हमारी डबल में हो जाएगी। तो यहाँ से हम इसकी नाप लेते हैं तो ये सवा सात इंच है। तो हम यहाँ से इसको इस तरह से कट कर देते हैं।
तो फ्रेंड्स इस तरह से हमने इसको कट कर लिया है। कट करने के बाद फ्रेंड्स इसकी जो लंबाई है वो इतनी आपको लंबाई रखनी है कि जो आप राउंड लगाएंगे तो राउंड आपका आराम से लग जाए और ये कपड़ा आपका अच्छी तरीके से खुरस सके। तो इस तरह से आपको पट्टी को कट कर लेना है। तो इस तरह से ये हमारी कटिंग हो जाती है। अब हम आपको इसकी stitching करना बताएंगे। तो इस तरह से ये हमारा ऊपर का पार्ट है और ये हमारा नीचे का पार्ट है। तो इस तरह से इसका जो है आसन जोड़ा जाता है। तो आसन की पट्टी थोड़ी सी हमने ज़्यादा ही कट की हुई है और जब हम इसको stitching करेंगे तो हम आपको बता देंगे आपको पट्टी टोटल कितनी रखनी है। तो यहाँ से इस तरह से हमारी ये ज्वाइंट होगी और इस तरह से ये हमारी डबल में पीछे की तरफ जाती है और यहाँ पर इस तरह से खुरस जाती है। तो अब इसकी हम आपको stitching करना बताएंगे।
तो इस तरह से ये हमारा टोटल खर्चा है। तो इसमें हमने और पट्टियां कट की हुई हैं क्योंकि हम साइड में नाड़ा जोड़ेंगे जिससे हमारा कमर बांधी जाती है। तो इस तरह से इसको हम साइड में रख लेते हैं और ये हमारा आसन की पट्टी है और ये हमारा ऊपर का पार्ट है। तो सबसे पहले हम नाड़े को बनाएंगे। तो नाड़े बनाने के लिए इस तरह से ये हमारी पट्टियां हैं, इनको हम आपस में ज्वाइंट कर लेते हैं, फिर हम इसको बनाएंगे। इसको आप इस तरह से फोल्ड करेंगे। इसको आप पतला भी बना सकते हैं और इसको आप मोटा भी बना सकते हैं और लब की सिलाई से इसको हम पक्का कर लेते हैं। तो इस तरह से आपको पूरा नाड़ा बनाना है। तो इसको हम बना लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो इस तरह से हमने ये दो नाड़े बना लिए हैं, दोनों कॉर्नर पर हमारे लगते हैं, इनसे ही हमारी जो कमर है वो बांधी जाती है। तो इस तरह से आपको बना लेना है। बनाने के बाद दोस्तों अब हम ऊपर वाले पार्ट को लेंगे। लेने के बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, ये जो पार्ट है हमारा इस तरफ सीधा है और ये हमारा उल्टा है। तो इसको सबसे पहले तो हमें कच्चा करना होता है। तो सबसे पहले जो हमने नाड़े बनाए हुए हैं उसको हम यहाँ पर सेंटर पर डाल लेते हैं। यहाँ पर जो है ये कॉर्नर हमारे दिख रहे हैं, यहाँ पर ही हमें अंदर की तरफ इन नाड़ों को डालना है और सिलाई लगानी है। यहाँ से अच्छी तरीके से इन नाड़े को बीच में रखेंगे और एक साइड हम इसका कॉर्नर निकाल देते हैं जिससे हमें सिलाई लगाने में परेशानी ना हो। इसी तरीके से दोनों तरफ आपको कॉर्नर पर नाड़ों नाड़े को लगा देना है। इस तरह से हम नाड़े को लेंगे और यहाँ पर कॉर्नर पर रखेंगे। ये हमारी सीधी साइड है तो इस तरह से रखना है। रखने के बाद इस तरह से पार्ट को पलट देना है। तो ये हमारा पार्ट उल्टा हो गया है। अब क्या करेंगे, यहाँ से और यहाँ तक हम थोड़ी सी दूरी छोड़ देते हैं और हाफ इंच का मार्जिन हम इस लेकर इसको कच्चा करेंगे। इसी तरीके से हम दूसरी साइड भी इसमें सिलाई लगाएंगे। तो हम यहाँ से नाड़े को हमने पहले ही अंदर इसके डाल दिया है। इस तरह से पार्ट को पलट कर रखेंगे और यहाँ से हम इतना ही मार्जिन छोड़कर हाफ इंच का मार्जिन लेकर इस तरफ भी हम सिलाई को लगा लेते हैं।
दोनों तरफ सिलाई लगाने के बाद दोस्तों हमें क्या करना है, इसको हमें अच्छी तरीके से पलट लेना है, यानी इसको सीधा कर लेना है। सीधा करने के बाद इसकी दर्ज को अच्छी तरीके से बिठा लेंगे और जहां पर जो हमारा खुला हुआ हिस्सा है उसको भी हमें बंद करना है। तो हम यहां से इसमें सिलाई लगाएंगे, लपकी सिलाई लगाते हुए, जिससे हमारी ये टाँकी यहाँ पर मजबूत हो जाएगी और हम कॉर्नर को पक्का करते हुए जाएंगे। इस तरह से ये हमारा ऊपर वाला पार्ट बनकर तैयार हो गया है। अब दोस्तों हम इसके आसन की पट्टी को तैयार करेंगे। तो ये जो है नाड़े हमारे बांधने के काम में आते हैं, तो इनको हम बाद में कट कर देंगे जितना हमारा एक्स्ट्रा होगा। तो यहाँ से हम आसन की पट्टी को जोड़ेंगे। तो ये हमारी आसन की पट्टी है। तो सबसे पहले आसन की पट्टी को हम ज्वाइंट कर लेते हैं, फिर साइड से हम इसको फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से हमने इस पट्टी को ज्वाइंट कर लिया है। ज्वाइंट करने के बाद दोस्तों इस तरह से ये हमारी जो है पट्टी है पूरी। अब जितनी पट्टी की हमें आवश्यकता है उतनी पट्टी को हम रखेंगे और बाकी की पट्टी को हमें कट कर देना है। तो हमने जो है अपने साइज़ के हिसाब से इस पट्टी को कट कर लिया है। तो एक बार हम नाप कर आपको दिखा देते हैं। ये हमारी तीस इंच है, यानी ये हमारी सिंगल में साठ इंच हो जाएगी और डबल में हमारी ये तीस इंच है। तो इसकी साइडें हम फोल्ड कर लेते हैं। इसी तरीके से हमारी दोनों साइडें भी फोल्ड होंगी। तो इस तरह से ये हमने इस तरह से फोल्ड कर लिया है। दूसरी तरफ भी हम इसको फोल्ड कर अब इसके हम इस तरह से किनारे फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से आपको किनारा फोल्ड करना है। जिस तरह से हमने इस तरफ का किनारा फोल्ड किया है इसी तरीके से आपको दूसरा किनारा भी फोल्ड करना है। अब इसको हम किस तरह से पार्ट में ज्वाइंट करते हैं, तो इस तरह से ये हमारा ऊपर वाला पार्ट है। तो इस तरह से हमने इस पार्ट को ले लिया है और इस तरह से रखा है। और जो हमने आसन वाली पट्टी ली हुई है उसको हम इस तरह से रखेंगे। तो पट्टी को हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और ये जो हमारा आसन है ये भी हमारा उल्टा है और ये सीधा है। तो मार्किंग कर लेते हैं, ये उल्टा हिस्सा है जिससे आपको अच्छी तरीके से मालूम रहे। तो इस तरह से हम इस पट्टी को रखेंगे और यहाँ पर सिलाई को लगाएंगे। अब इसको हम अच्छी तरीके से पलट लेते हैं और इसको अच्छी तरीके से हम इसमें सिलाई लगाकर इसको पक्का कर लेते हैं। तो आप जिस तरह से हम सिलाई लगा रहे हैं इसी तरीके से आपको सिलाई लगाकर अच्छी तरीके से इसको पक्का कर लेना है।
तो इस तरह से हमने इसके आसन को ज्वाइंट कर लिया है और इस तरह से हमने इसमें सिलाइयाँ लगाई हुई हैं। यहाँ पर जो है हमारी ज़्यादा सिलाइयाँ लग जाती हैं, जिससे हमारा आसन मजबूत हो जाता है, यहाँ से खुलने का हमारा डर नहीं रहता है। तो इस तरह से ये हमारी langot यानी lagota बनकर तैयार हो जाती है। तो फ्रेंड्स, आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। Thanks for watching.